श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, जय महाकाल। दोस्तों, आज 26 जुलाई तिथि बुधवार और श्रावण माह का बुधवार पड़ रहा है। दोस्तों, श्रावण माह का जो बुधवार होता है इसका अपने आप में काफी विशेष महत्व माना जाता है। इसी प्रकार आज बुधवार की रात केवल एक चुटकी जीरा अपने मुंह में रख लेना, पैसा पानी की तरह आएगा। दोस्तों, आज हम आप लोगों को एक बुधवार का दिव्य और अचूक उपाय पूज्य गुरुदेव की महाप्राण कथा से बताए और बताने जा रहे हैं। इस उपाय को कर आप अपने जीवन के तमाम कष्टों को दूर कर सकते हैं। अगर आपका कोई भी कार्य नहीं बन रहा है, आप किसी भी कार्य को करने जाते हैं, उस कार्य में आप लोगों को सफलता नहीं मिलती है, बनता बनता कार्य रह जाता है, व्यापार ठीक तरीके से नहीं चल रहा है, व्यापार में बिल्कुल भी फायदा नहीं हो पा रहा है, घर में हमेशा लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, मनमुटाव होते रहते हैं, तो ऐसे में दोस्तों आज का जो उपाय है ये उपाय वास्तव में बहुत ही कारगरी है। इस उपाय को आप केवल एक बार कीजिएगा, आपके जीवन के तमाम कष्ट हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाएंगे। तो ऐसे में दोस्तों वास्तव में ये जो वीडियो है बड़ी ही काम की होने वाली है। वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और भगवान शिव के सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखें, ताकि भगवान शिव आपकी सभी मनोकामना पूर्ण कर सके। इसी के साथ इस वीडियो को शेयर अवश्य कीजिएगा ताकि अन्य लोगों को भी इस वीडियो का लाभ प्राप्त हो सके। ऐसे में दोस्तों कहा जाता है कि जो भगवान श्री गणेश जी होते हैं ये विघ्नहर्ता माने जाते हैं। कहते हैं कि ये मनुष्य के जीवन के सभी प्रकार के विघ्न हर लेते हैं। अगर किसी के ऊपर इनका आशीर्वाद हो जाए तो रिद्धि सिद्धि के साथ भाग्य के विधाता, क्रम के दाता भगवान श्री गणेश जी उसके ऊपर मेहरबान होते हैं। तो ठीक इसी प्रकार दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बुधवार का एक दिव्य और अचूक उपाय बताएंगे, जिसे कर आप अपने भाग्य को, अपनी किस्मत को चमका सकते हैं और अपने जीवन के तमाम दुर्बल स्थितियां, तमाम कष्टों को समाप्त कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपका कोई भी कार्य नहीं बन रहा है, हर कार्य में असफलता प्राप्त होती है, घर में लड़ाई झगड़े होते हैं, मनमुटाव रहता है, या फिर व्यापार ठीक से नहीं चल पा रहा है, या फिर आपको लगता है कि आपके ऊपर कोई ऐसी बुरी शक्ति का साया है जिसकी वजह से आपका हर कार्य, हर बनता कार्य बिगड़ रहा है, तो ऐसे में दोस्तों अगर आज हम बुधवार के दिन जीरे से जुड़े उपाय करें तो ये हमारे लिए लाभदायक साबित हो सकते हैं। दोस्तों कहते हैं कि जो जीरा होता है, जीरे से हम कोई भी उपाय करते हैं तो इससे राहु की जो कुदृष्टि होती है वे भी दूर होती है। ऐसे में दोस्तों कहा जाता है कि जब मनुष्य के ऊपर राहु की कुदृष्टि पड़ जाती है तो उसका हर कार्य बिगड़ने लगता है, हर अच्छा कार्य बुरा हो जाता है। तो ऐसे में दोस्तों आज बुधवार की रात आप सोने से पहले केवल एक चुटकी जीरा ले, एक चुटकी जीरो जीरे को अपने मुंह में रखकर और चबा चबा कर आप खा जाए। जीरे को चबाते समय आप लोगों को ओम गण गणपताय नमः, इस मंत्र का आप लोगों को जप करना है। दोस्तों कहते हैं कि बुधवार के दिन इस कार्य को करने से, जीरे को मुंह में रखकर चबाने से या जीरे से जुड़े उपाय करने से जीवन के तमाम कष्टों से छुटकारा मिलता है। कुदृष्टि जो होती है राहु की, वे दूर होती है और हर कार्य बनने लगता है। दूसरे ही दिन से लाभ देखने को मिलता है। तो आप भी एक बार विश्वास के साथ इस उपाय को कर कर देखिएगा, आपको लाभ मिलेगा, आपका हर कार्य बनेगा, हर कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद जी, नमस्कार।